कादे राधे फ्रेंड्स में वीना पाठक मुरादावास से आज फ्रेंड्स आपको ये शीट दिखा रही हूं जो मैंने लगाए थे टिंडे के लगाए थे सैम के और बैगन के जो तीनों उग गए हैं उनकी चुटी चुटी पहुत तैयार हो गई है अब मैंन को अलग- तक शिफ्ट कर दूंगी बैगन के भी खूब सारे पाध हो गए हैं सैम के भी बड़े-बड़े हो गए हैं ये शिफ्ट करने लाइक और ये फ्रेंड्स टिंडे के भी तो इनको हमें शिफ्ट कैसे करना है वो मैं बता रही हूं इनको शिफ्ट करने के लिए फ्रेंड्स हम यह तो अभी छोटे हैं थोड़े और बड़े हो जाएंगे बैगन के पौद अच्छे से तैयार हो जाएगी जब मैं इनको सिफ्ट करूंगी और यह टिंडे के करीब 6 पौद हैं एक पौट में मैं दो लगाके इनको सिफ्ट कर दूंगी तो यह हमें सिफ्ट करने के लिए फ्रेंट्स खुर्पी का यूज नहीं करना चाहिए कोई लकडी की खपच्ची जैसे बास्की होती है उसके द्वारा हमें इन्हें अलग करना चाहिए अगर खुर्पी की खुर्पी इनकी जड में लग जाती है तो टिंडे हैं जो भी यह मत द्वब्र हो जाते हैं किया है तो हम्हें लकडी की खपच्ची से इनको ट्रांस प्रण्ड करना चाहिए उसके जड़ में कहते हैं सुना है मैंने friends छोटे छोटे से पौध होते हैं लकडी की खपच्ची से आराम से transplant हो जाते हैं भुरबुरी मिट्टी में है ये तो उससे हमें transplant करना चाहिए इनको खुरपी नहीं लगानी चाहिए इनकी जड़ में बाकी मैं देखती हूँ पहली बार मैंने लगाएं ये टिंडे के और बैगन के बैगन के मैंने बिंटर में भी लगाए थे लेकिन अच्छे नहीं हुए अब की बार ये देखिए अच्छे लग रहे हैं मुझे तो मैं बैगन के भी transplant कर दूँ ये एक पॉट में एक ही लगाऊंगी बैगन का बड़ा पॉट होगा तो इसमें दो लगा दूँगी बाकी दस इंची के पॉट में एक में एक ही लगाऊंगी ये मैं और ये सेम की बेल है इसमें भी चार पाँच हैं ये भी transplant कर दूँगी ये ग्रेल पे आराम से चड़ जाएगी तब देखती हूँ इसमें सेम आती है या नहीं बहुत तो कूब हैल दी है अच्छी है एकदम देखिए अच्छी निकल आए हैं फुल सनलाइट में रखे हुए हैं दोनों टाइम इन में पानी दे रही हूँ फ्रेंट्स अब जब अलग अलग सिफ्ट कर दूँगी तो फिर ये और तेजी से बढ़ेंगे देखिए अब कूब हैल दी है टिंडे के भी देखिए मुझे लगता है इन्हें आप कर देना चाहिए ये अच्छे लग रहा है बैगन के अभी छोटे है ये थोड़े से और बड़े हो जाएंगे इनको जब मैं करूँगी कर दो के दे कर दो के देखिए ये ये कर दो लोगरे है ये ये